ओम शांति। अभी हम सुनेंगे बाबा के 24 जनवरी 2022 के महावाक्य। आज बाबा बोले, मीठे बच्चे 21 जन्मों के लिए सदा सुखी बनने के लिए इस थोड़े समय में देही अभिमानी बनने की आदत डालो। प्रश्न, देवी राजधानी स्थापन करने के लिए हरेक को कौन सा शौक होना चाहिए? सर्विस का, ज्ञान रत्नों का दान कैसे करें, यह शौक रखो। तुम्हारी यह मिशन है पतितों को पावन बनाने की, इसलिए बच्चों को राजाई की वृद्धि करने के लिए खूब सर्विस करनी है। जहाँ भी मेले आदि लगते हैं, लोग स्नान करने जाते हैं, वहाँ पर्चे छपाकर बांटने हैं, ढिंडोरा पिटवाना है। बाबा का मैसेज हर तरफ जाए तो बाबा कहते हैं जहाँ भी कहीं कुंभ का मेला लगता है, कहीं और मेला होता है, तो बाबा ने कहा वहाँ पर्चे छपा करके बाबा का मैसेज पहुँचाओ। गीत तुम्हें पाकर हमने जहाँ पा लिया, जमी तो जमी आसमां पा लिया। ओम शांति। निराकार शिव बाबा बैठकर बच्चों को समझाते हैं कि बच्चे देही अभिमानी भव, अपने को आत्मा समझो और बाप को याद करो। हम आत्मा हैं, हमको बाप पढ़ाते हैं, बाबा ने समझाया है। संस्कार सब आत्मा में ही रहते हैं। जब माया रावण का राज्य होता है अथवा भक्ति मार्ग शुरू होता है तो देह अभिमानी बन जाते हैं। फिर जब भक्ति मार्ग का अंत होता है तो बाप आकर बच्चों को कहते हैं, अभी देही अभिमानी बनो, तुमने जो जप तप दान पुण्य आदि किए हैं उनसे कुछ भी फायदा नहीं मिला। पांच विकार तुम्हारे में प्रवेश होने से तुम देह अभिमानी बन पड़े हो। रावण ही तुमको देह अभिमानी बनाते हैं। वास्तव में असल तुम देही अभिमानी थे। फिर से अभी यह प्रैक्टिस कराई जाती है कि अपने को आत्मा समझो, यह पुराना शरीर हमको छोड़ नया जाकर लेना है। सतयुग में यह पांच विकार होते ही नहीं।
देवी देवता जिनको श्रेष्ठ पावन कहा जाता है, वह सदैव आत्म अभिमानी होने के कारण 21 जन्म सदा सुखी रहते हैं। फिर जब रावण राज्य शुरू होता है तो तुम बदल कर देह अभिमानी बन जाते हो। इनको सोल कॉन्शियस और उनको बॉडी कॉन्शियस कहा जाता है। देही अभिमानी को सोल कॉन्शियस और देह अभिमानी को बॉडी कॉन्शियस कहा जाता। निराकारी दुनिया में तो बॉडी कॉन्शियस और सोल कॉन्शियस का प्रश्न ही नहीं उठता, वहाँ तो शरीर ही नहीं है। बाबा ने कहा वो साइलेंस वर्ल्ड है। तो यह संस्कार संगम पर ही होते हैं। बाप आकर समझाते हैं, बच्चे अभी देही अभिमानी बनो तो विकर्म विनाश होंगे, फिर तुम विकर्माजीत बन जाते हो। सोल कॉन्शियस होने से ही तुम्हारे विकर्म विनाश होते हैं। इसलिए बाबा समझाते हैं, मुझे याद करते रहो तो विकर्म विनाश होंगे। वह गंगा स्नान जाकर करते हैं, परंतु वह कोई पतित पावनी तो है नहीं। गंगा पतित पावनी नहीं है, ना योग न अग्नि है जिससे विकार भस्म हो। ऐसे ऐसे मौके पर तुम बच्चों को सर्विस करने का चांस मिलता है। जैसा समय वैसी सर्विस। कितने ढेर मनुष्य स्नान करने जाते हैं, कुंभ का मेला लगता है तो बाबा ने कहा वहाँ कितने लोग जाते हैं स्नान करने। कुंभ के मेले पर सब जगह स्नान करते हैं, कोई सागर पर, कोई नदी में भी जाते, तो सबको बांटने के लिए कितने पर्चे छपाने पड़े। खूब बांटने चाहिए। पॉइंट ही सिर्फ यह हो, बहनों भाइयों विचार करो, पतित पावन ज्ञान सागर और उनसे निकली हुई ज्ञान नदियों द्वारा तुम पावन बन सकते हो। इस पानी के सागर और नदियों से तुम पावन बन सकते हो। उनसे पूछना है। बाबा ने कहा ज्ञान सागर से निकली ज्ञान नदियों के द्वारा पावन बन सकते हो या पानी की नदियों में स्नान करने से तुम पावन बन सकते हो। इस पहेली को हल किया तो सेकंड में तुम जीवन मुक्ति पा सकते हो, राज्य भाग का वर्षा भी पा सकते हो। ऐसे ऐसे पर्चे हर एक सेंटर छपा ले। बच्चों को त्रिमूर्ति के चित्र पर भी समझाना चाहिए कि ब्रह्मा द्वारा स्थापना जरूर होनी है। दिन प्रतिदिन मनुष्य समझते जाएंगे कि बरोबर विनाश तो सामने खड़ा है, यह झगड़े आदि बढ़ते ही जाएंगे। मिल्कियत के ऊपर भी कितना झंझट चलता है, फिर नहीं तो मारा मारी भी कर लेते हैं। विनाश तो सामने है ही। जो अच्छी रीति गीता भागवत आदि पढ़े होंगे वह समझेंगे बरोबर यह तो पहले भी हुआ था। तो तुम बच्चों को अच्छी रीति समझाना चाहिए कि क्या पानी में स्नान करने से मनुष्य पतित से पावन बनेंगे व योग अग्नि से पावन बनेंगे। भगवान उवाच, मुझे याद करने से ही तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। जहाँ जहाँ भी तुम्हारे सेंटर्स हैं तो विशेष मौके पर ऐसे पर्चे निकालने चाहिए। मेले भी बहुत लगते हैं। बाबा ने कहा ऐसे बाबा का संदेश देना है सबको। तुम समझा सकते हो। बाप बेहद का बाप कहते हैं मेरे साथ योग लगाने से ही तुम पावन बनेंगे। बच्चों को सर्विस का शौक होना चाहिए। बाप कहते हैं मुझे पतितों को पावन बनाना है, तुम बच्चे भी पावन बनाने की सर्विस करो। पर्चे ले जाकर समझाओ, बोलो, इनको अच्छी रीति पढ़ो। मौत तो सामने खड़ा है, यह दुख धाम है। अब ज्ञान स्नान एक ही बार करने से सेकंड में जीवन मुक्ति मिलती है। फिर नदियों में स्नान करने भटकने की क्या दरकार है। हमको सेकंड में जीवन मुक्ति मिलती है तब ढिंडोरा पिटवाते हैं, नहीं तो कोई थोड़ा ही ऐसे पर्चे छपवा सकते हैं। बच्चों को सर्विस का बहुत शौक होना चाहिए। पहेलियाँ भी जो बनवाई हैं वो सर्विस के लिए हैं। बहुत हैं जिनको सर्विस का शौक नहीं है, ध्यान में ही नहीं आता कि कैसे सर्विस करें। इसमें बड़ी अच्छी चमत्कारी बुद्धि चाहिए। जिनके पैरों में देह अभिमान की कड़ियाँ पड़ी हैं, जंजीरें पड़ी हैं, तो देही अभिमानी बन नहीं सकते। समझा जाता है ये क्या जाकर पद पाएंगे, अगर देह अभिमान में ही रहते रहे तो बाबा भी समझते भी ये क्या पद पाएंगे। तरस पड़ता है। सब सेंटर्स में देखा जाता है कौन कौन पुरुषार्थ में तीखे जा रहे हैं। कोई तो अक के फूल भी हैं, कोई गुलाब के फूल भी हैं। हम फलाने फूल हैं, हम बाबा की सर्विस नहीं करते तो समझना चाहिए हम अक के फूल जाकर क्या बनेंगे। अगर हम सेवा नहीं करते तो बाबा ने कहा ऐसा समझो हम अक के फूल हैं तो हम आगे क्या पद पाएंगे, क्या बनेंगे हम जाकर। बाप तो बहुत अच्छी रीति समझा रहे हैं, तुम हीरे जैसा बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। कोई तो सच्चा हीरा है, कोई काले झुंझार भी हैं। हर एक को अपना ख्याल करना चाहिए। कोई तो ऐसे पवित्र सच्चे हीरे हैं और कोई पतित विकारी काले झुंझार भी हैं। तो बाबा ने कहा हर एक को अपना ख्याल करना चाहिए। हमको हीरे जैसा बनना है, अपने से पूछना है हम हीरे जैसा बने हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते जी, नमस्ते जी। सदा रहेंगे हंसते जी। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार, देह अभिमान की कड़ियाँ अर्थात जंजीरें काट देही अभिमानी बनना है। सोल कॉन्शियस रहने का संस्कार डालना है, अपने को आत्मा समझना। बाबा ने कहा सोल कॉन्शियस होकर रहने का संस्कार आदत पक्की करनी है। सर्विस का बहुत शौक रखना है। बाप समान पतित से पावन बनाने की सेवा करनी है। सच्चा हीरा बनना है। वरदान, कर्म करते हुए न्यारी और प्यारी अवस्था में रह हल्केपन की अनुभूति करने वाले कर्मातीत भव। कर्मातीत अर्थात न्यारा और प्यारा। कर्म किया और करने के बाद ऐसा अनुभव हो जैसे कुछ किया ही नहीं है, कराने वाले ने करा लिया।
ऐसी स्थिति का अनुभव करने से सदा हल्कापन रहेगा। अपने को निमित्त समझेंगे, करावन हार बाबा है, उसने हमारे से करा लिया, तो बाबा ने कैसे समझेंगे तो हल्कापन अनुभव होगा। कर्म करते तन का भी हल्कापन, मन की स्थिति में भी हल्कापन। जितना ही कार्य बढ़ता जाए उतना हल्कापन भी बढ़ता जाए। कर्म अपनी तरफ आकर्षित ना करे। मालिक होकर कर्मेंद्रियों से कर्म कराना और संकल्प में भी हल्केपन का अनुभव करना, यही कर्मातीत बनना है। स्लोगन, सर्व प्राप्तियों से सदा संपन्न रहो तो सदा हर्षित, सदा सुखी और खुश नसीब बन जाएंगे। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य, किस्मत बनाने वाला परमात्मा, किस्मत बिगाड़ने वाला खुद मनुष्य है। अब हम यह तो जानते हैं मनुष्य आत्मा की किस्मत बनाने वाला कौन है और किस्मत बिगाड़ने वाला कौन है। हम ऐसे नहीं कहेंगे किस्मत बनाने वाला बिगाड़ने वाला वही परमात्मा है। बाकी यह जरूर है किस्मत को बनाने वाला परमात्मा है और बिगाड़ने वाला मनुष्य खुद है। अब यह किस्मत कैसे बने, फिर गिरे कैसे, इस पर समझाया जाता है। कोई समय अपनी तकदीर बनी हुई थी, फिर बिगड़ गई है, वह फिर बिगड़ी तकदीर को परमात्मा खुद आकर बनाते हैं। बाकी मनुष्य आत्माएं तो एक दो की तकदीर को जगा नहीं सकती हैं, तो परमात्मा ही आकर हम मनुष्य आत्माओं की तकदीर को जगाते हैं, हमारी तक, बिगड़ी तकदीर को बनाते हैं। तकदीर जगाने वाला एक ही परमात्मा है, तभी तो उन्हों का यादगार मंदिर कायम है। अच्छा, लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए जिस समय जिस संबंध की आवश्यकता है उसी संबंध से भगवान को अपना बना लो। दिल से कहो मेरा बाबा, और बाबा कहे मेरे बच्चे, इसी स्नेह के सागर में समा जाओ। यह स्नेह छत्र छाया का काम करता है।
इसके अंदर माया आ नहीं सकती। तो जिस समय जिस संबंध की ज़रूरत है बाबा से हमारे सर्व संबंध है, वो माता पिता बंधु सखा स्वामी सतगुरु सब कुछ है परमात्मा। तो जिस संबंध की जब ज़रूरत है तो उस संबंध में, उस स्नेह के सागर में बाबा ने कहा समा जाओ, तो फिर वो स्नेह छतर छाया का काम करेगा, उसमें माया भी एंटर नहीं कर सकती। ओम शांति।